नमस्कार साथियों, Nirmana classes Ayodhya में आपका हार्दिक स्वागत है। समस्या और समाधान के इस कड़ी में हम लोग आज एक नए क्वेश्चन की ओर हैं। बहुत सरल सा सिंपल सा प्रश्न है, उत्तर भी आपको पता होगा, लेकिन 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 अगर आपको उसको लिखना है तो एक जगह चूक हो सकती है, वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए इस प्रश्न को मैंने लिया है। देखते हैं आज क्या दृष्टांत है हमारा। एक पुलिस ऑफिसर अधिकारी एक व्यक्ति को तुरंत बंदी गृह में बंदी बना लेने तथा महीनों ना छोड़ने की धमकी देकर कुछ आभूषण प्राप्त करता है। पुलिस अधिकारी ने कौन सा अपराध किया है? ठीक है, तो हम लोग इस बात पर चर्चा करेंगे। ठीक है, प्रश्न को थोड़ा बढ़ा लेते हैं कि क्या पुलिस अधिकारी ने उद्दापन का, Extortion का अपराध किया है या लूट का अपराध किया है, Robbery का अपराध किया है। ठीक है, इस बात को चर्चा करते हैं। Extortion से संबंधित 383 सेक्शन है और Robbery से संबंधित 390 है। दोनों को हम लोग जरा देखते हैं, फिर बताते हैं कि क्या आंसर होगा, क्या आंसर होगा। ठीक है, उद्दापन के लिए लिखा हुआ है, Extortion के लिए लिखा हुआ है, यहाँ पर 383 में आप जानते हैं। ठीक है, Extortion है, ठीक, लिखा हुआ है जो कोई किसी व्यक्ति को स्वयं उस व्यक्ति को या किसी अन्य व्यक्ति को कोई क्षति करने के भय में साशय डालता है, तद द्वारा इस प्रकार भय में डाले गए व्यक्ति को कोई संपत्ति या मूल्यवान प्रतिभूति या हस्ताक्षरित या मुद्रांकित कोई चीज जिसे मूल्यवान प्रतिभूति के रूप में संपरिवर्तित किया जा सकता है, किसी व्यक्ति को परिदत्त करने के लिए बेईमानी से उत्प्रेरित करता है तो वह उद्दापन करता है। यानी कि whoever intentionally puts any person in fear of any injury to that person or to any other and thereby dishonestly induce the person so put in fear to deliver to any person any property or valuable security or anything signed or sealed which may be converted into a valuable security commits extortion. ये कंटेंट मौजूद है। ठीक है, उसने क्या दिया क्षति का भय में कि उसको बंदी गृह में महीनों नहीं छोड़ेगा, बंदी बना लेगा और कुछ आभूषण <clears throat> वैल्यूएबल थिंग है आभूषण, ये बात आप जानते हैं। जरा देखते हैं 390 लूट में क्या है। लूट टू टाइप्स की होती है, Robbery टू टाइप्स की होती है, आपको पता है। ठीक है, इसमें एक Extortion वाली Robbery होती है, एक थेफ्ट वाली। तो यहाँ थेफ्ट की चर्चा हमें नहीं करनी है, Extortion से रिलेटेड चर्चा करनी है, ठीक है। Extortion वाली Robbery में क्या लिखा है, उद्यापन लूट है यदि अपराधी वह उद्यापन करते समय भय में डाले गए व्यक्ति की उपस्थिति में है, ठीक है, और उस व्यक्ति को स्वयं उसकी या किसी अन्य व्यक्ति की तत्काल मृत्यु, तत्काल उपहत या तत्काल सदोष अवरोध के भय में डालकर वह उद्यापन करता है और इस प्रकार भय में डालकर वह इस प्रकार भय में डाले गए व्यक्ति को उद्यापन की जाने वाली चीज उसी समय वहां परिदत्त करने के लिए उत्प्रेरित करता है, तो वह उद्यापन वाली लूट करता है, Extortion वाली Robbery करता है। चलिए अच्छी बात। आपका स्पष्टीकरण एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है कि अपराधी का उपस्थित होना कहा जाता है यदि वह उस अन्य व्यक्ति को तत्काल मृत्यु के, तत्काल उपहत के, तत्काल सदोष अवरोध के भय में डालने के लिए पर्याप्त रूप से निकट हो। यानी कि इसमें और इसमें अंतर अगर हम देखें तो क्या है अंतर की अगर हम बात करें, उपस्थिति और तत्काल दो अंतर हैं, ठीक है। Extortion और Robbery में अंतर करने के लिए हमें दो चीजें, ठीक है, मेंटेन करनी पड़ेंगी। एट द टाइम उपस्थिति उसकी है या नहीं है। अब हम प्रश्न को दोबारा पढ़ते हैं। एक पुलिस अधिकारी एक व्यक्ति को तुरंत, तुरंत शब्द लिखा है, बंदी गृह में बंदी बना लेने तथा महीनों न छोड़ने की धमकी दे करके, तुरंत माने तत्काल भी होता है, ठीक है। लेकिन यहां पर कहीं नहीं लिखा है कि एक पुलिस अधिकारी अपनी उपस्थिति में एक व्यक्ति को तुरंत के लिए तो पर्याप्त रूप से निकट होना जरूरी है, एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ है। अब बात आई <coughs> कि हम Extortion उद्यापन चुने या लूट चुने, तो यहां पर उपस्थिति मेंशन नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस इलस्ट्रेशन में उपस्थिति उस पुलिस अधिकारी की जिस पर आरोप है, जो ऑफेंडर है, वो प्रेजेंट है, वहां पर इस बात की चर्चा नहीं है। इसलिए हम Robbery ना मानते हुए बेस्ट आंसर हमारा Extortion होगा। इस बात को हमें समझना है कि पुलिस अधिकारी अपनी उपस्थिति में एक व्यक्ति को तुरंत बंदी गृह में बंदी बना लेकर और महीनों न छोड़ने की धमकी देकर कुछ आभूषण अगर प्राप्त करता तो वो रॉबरी की कैटेगरी में चला जाता, लेकिन यहाँ उपस्थिति नहीं लिखे होने की वजह से, प्रेजेंट है वहाँ पर इस बात को ना लिखे होने की वजह से हम इसका उत्तर क्या देंगे कि ये Extortion है। अब वापस आते हैं, आंसर पैटर्न पर आते हैं, तो आपको चर्चा करनी पड़ेगी, ठीक है, आपको चर्चा करनी पड़ेगी कि क्या है क्या नहीं है। तो आप स्पष्ट अगर आप लिख रहे हैं कि पुलिस अधिकारी ने उद्दापन का अपराध किया है, Extortion का अपराध किया है, तो उसके लिए आप क्या बताओगे कि यह लूट नहीं है क्योंकि वहां पर पुलिस अधिकारी की उपस्थिति के बात नहीं लिखी हुई है क्वेश्चन में, इसलिए इसलिए हम इसे Extortion मानेंगे। यदि यह डिफरेंस किए बिना सीधे आप Extortion लिख करके चले आते हैं, सेक्शन 383 लिख करके चले आते हैं, तो आपका आंसर पूरा नहीं माना जाएगा जब तक दोनों के बीच आप टैली करके डिफरेंस क्रिएट करके नहीं लिखेंगे, अंतर नहीं बताएंगे, तब तक आपका आंसर पूरा नहीं होगा। इसलिए आप इस बात को ध्यान रखिए कि उद्दापन के किसी भी उत्तर को लिखते समय वह लूट है या नहीं, इसमें अंतर करना जरूरी है, ठीक है, क्योंकि चोरी में तो जरूरी नहीं है कंटेंट जो है इंटेंशनली उसको क्षति का या भय का जो है कुछ भी रहे, लेकिन Extortion में जरूरी है। इसलिए Extortion वाले आंसर्स में आपको हमेशा लगभग लूट से मिलान करते हुए, अंतर बताते हुए आपको करना पड़ेगा, अदरवाइज आपका उत्तर सही नहीं हो पाएगा। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, यानी कि आप सीधा लिखिए कि उपस्थिति नहीं है इसलिए उद्दापन किया, अन्यथा वह लूट होता, धारा 390 के अंतर्गत परिभाषित ऑफेंस के अंतर्गत आता। ठीक है, आशा करता हूँ बात समझ में आई होगी। कोई समस्या है आप कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। ठीक है, आपका APO का exam आ गया है और आप जानते हैं कि APO के exam में लगातार दसियों क्वेश्चन इलस्ट्रेशन से मिले हुए आपके आते हैं, इसलिए इसलिए बहुत ध्यान से आप पूरा सीरीज आपकी पड़ी हुई है और एक एक वीडियोज आपके पढ़ते जा रहे हैं problem and solution से रिलेटेड, मेंटेन करते हुए प्लेलिस्ट का लिंक आपको दे दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नहीं तो आप स्वयं भी डायरेक्ट प्लेलिस्ट पर जा करके problem and solutions को देख सकते हैं, वहाँ से आपके क्वेश्चंस आने ही आने हैं APO में। इसलिए exam ओरिएंटेड होते हुए पूरी सीरीज को आप लोग देखिए ताकि भविष्य बेहतर आप बना सकें, एग्जामिनेशन में कोई समस्या ना हो सके। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो एक लाइक तो बनता ही है, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करिए ऑल पर, ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, आप किन्हीं वीडियो से वंचित ना रहें। सारे वीडियोज आपके करियर ओरिएंटेड हैं, करियर के लिए अत्यंत आवश्यक है, इस बात को ध्यान में रखते हुए करिए। ठीक है, अगले समस्या के लिए जब तक वीडियो इंतजार कीजिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।